टिकटॉक आ रहा है हम लोग का इंडिया में बाईस जुलाई को वापस। जी हाँ दोस्तों, ये एकदम कंफर्म्ड न्यूज़ है कि टिकटॉक हम लोग का इंडिया में बाईस जुलाई को वापस आ रहा है। क्योंकि दोस्तों पहले आप लोगों को पता है कि जो इंडियन गवर्नमेंट है वो उनसठ चाइनीज़ एप्लीकेशन को इंडिया में बैन कर दी थी, लेकिन वहाँ पर कहीं पे भी ये मेंशन नहीं था कि ये जो हम लोग का एप्लीकेशन बैन है ये हम लोग का टेम्प्रोरी बैन है कि परमानेंट बैन है। तो यहाँ पर हम लोग का जो इंडियन गवर्नमेंट है अब ये उनसठ चाइनीज़ एप्लीकेशन को वापस लाने की तैयारी में है, जो कि हम लोग का जो टिकटॉक है वो अब इंडिया में हम लोग का बाईस जुलाई को वापस आ जाएगा। मैं यहाँ पे ओरिजिनल टिकटॉक के बारे में बात कर रहा हूँ जिसकी हम लोग की पेरेंट कंपनी बाइट डांस है। मैं यहाँ पे किसी भी टिकटॉक अल्टरनेटिव एप्लीकेशन के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, जैसे कि टिकटॉक प्रो, टिक टिक, झिकटिक और जितने भी इसके एप्लीकेशन है अल्टरनेटिव एप्लीकेशन है उनके बारे में बात नहीं कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे ओरिजिनल एप्लीकेशन टिकटॉक के बारे में बात कर रहा हूँ जो कि इंडिया में बैन हो गया था, अब वो इंडिया में हम लोग का बाईस जुलाई को वापस आ रहा है। आज के इस वीडियो में आपसे बात करूंगा कि इंडियन गवर्नमेंट किस तरीके से राजी हो गई कि हाँ भाई हम लोग टिकटॉक जैसे एप्लीकेशन को अब इंडिया में वापस ला सकते हैं, और भी कुछ बातों के बारे में आज के इस वीडियो में आपसे बात करूंगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आयुष, स्वागत है आपके मेरे यूट्यूब चैनल पे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिएगा, आपको वीडियो क्या अच्छा लगा क्या खराब लगा मुझे कमेंट करके कमेंट सेक्शन जरूर बताइएगा। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों टिकटॉक आ रहा है हम लोग का इंडिया में बाईस जुलाई को वापस। ये एकदम कंफर्म्ड न्यूज़ है। ये हम लोग का ओरिजिनल टिकटॉक है जिसकी पेरेंट कंपनी हम लोग के बाइट डांस है। पर कल मैं वीडियो बनाया था जहाँ पे कि मैं ये बताया था कि टिकटॉक हम लोग का वापस आ रहा है, लेकिन कल के वीडियो में मैं टिकटॉक अल्टरनेटिव एप्लीकेशन के बारे में बताया था जो कि टिकटॉक प्रो है। लेकिन यहाँ पे अब इंडियन गवर्नमेंट हम जो नवासी एप्लीकेशन जो कि पहले बैन कर दी थी, अब उसमें से हम लोग की जो टिकटॉक है वो हम लोग की बाईस जुलाई को वापस आ सकती है। क्योंकि यहाँ पे जो इंडियन गवर्नमेंट है अब टिकटॉक जो एप्लीकेशन जो भी बैन हुए हैं उनको एक यहाँ पे पॉलिसी को साइन करने को बोली है और उनके टर्म्स एंड कंडीशन को फॉलो करने को बोली है, जहाँ पे कि टोटल उन्यासी कंडीशन दिए गए हैं। जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि जो टिकटॉक जैसे एप्लीकेशन है वो इसलिए बैन हुए थे क्योंकि वो हम लोग के यूज़र के डेटा को चुरा लेते हैं और किसी और अनदर सर्वर पे जाके सेव कर लेते हैं। उसके बाद वो लोग उस डेटा का कुछ भी कर सकते हैं, मतलब कि वो यहाँ के इंडियन के प्राइवेट डेटा को भी चुरा रहे हैं। तो इस वजह से यहाँ पे जो टोटल नवासी एप्लीकेशन थे वो कंप्लीटली बैन कर दिए गए हैं। यहाँ पे जो उन्यासी कंडीशंस की जो लिस्ट भेजी गई है उसमें जो हम लोग के मोस्ट पॉपुलर हैं वो ये कि जो हम लोग का एप्लीकेशन है उसकी कंट्री ओरिजिन कौन सी है, और दूसरा ये कि वो हम लोग के जो डेटा को चुराते हैं उस डेटा को कहाँ स्टोर करते हैं, और तीसरा ये कि वो हम लोग के डेटा को अगर चुराएंगे भी या फिर अगर हम लोग के डेटा को किसी ऐड के लिए या फिर उस ऐड को मतलब अपने एप्लीकेशन को इम्प्रूव करने के लिए अगर हम लोग का डेटा लेते भी हैं तो वो लोग इस डेटा को इंडिया के लोकल सर्वर पे सेव करेंगे, ना ही वर्ल्ड में किसी और सर्वर पे। और इस तरह के टोटल हम लोग के उन्यासी कंडीशन है जो कि हम लोग की इंडियन गवर्नमेंट टिकटॉक और जितने भी बैंड एप्लीकेशन है उन लोग को दी है। अगर ये हम लोग के एप्लीकेशन को पूरी तरीके से टिकटॉक और अनदर एप्लीकेशन फॉलो कर लेते हैं तो टिकटॉक हम लोग का इंडिया में वापस आ जाएगा। इंडियन गवर्नमेंट जो है वो हम लोग का टिकटॉक जैसे एप्लीकेशन को एक डेडलाइन दी है कि वो लोग बाईस जुलाई तक अपने इस टर्म्स एंड कंडीशन को फॉलो करने के लिए गवर्नमेंट को एप्लीकेशन दे सकते हैं और इसके लिए कमेटी भी बैठाई गई है। तो दोस्तों ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो टिकटॉक वापस मतलब टिकटॉक कमबैक के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।